पढ़ेगा बहुजन तभी तो बढ़ेगा बहुजन। फुले साहब ने एक लाइन कही थी, विद्या बिन गति गई, गति बिन मति गई, मति बिन व्यापार गया और व्यापार बिना तुम शूद्र कहलाए। छत्रपति साहू जी महाराज ने सबसे पहले रिजर्वेशन का कंसेप्ट दिया, बिजनेस को बढ़ाया, बाबा साहब की आर्थिक मदद की। उन्हीं की जयंती पर उन्हीं के विचारों को आगे बढ़ा रहा है Samriddh Bharat chamber of commerce and industry. और मेरे साथ रिटायर्ड IPS CHAUHAN साहब हैं। दिल्ली में 26/6/2022, मतलब अब ठीक दो दिन बाद इंजीनियर्स भवन जो आईटीओ के पास है, वहाँ एक बड़ी बैठक होने वाली है। और Samriddh Bharat chamber of commerce and industry, जिसकी कोशिश है ये forum working for economic justice of बहुसंख्यक समाज, accordingly invites bringing profitability, prosperity and agriculture and allied sector. CHAUHAN साहब, ये साहू जी महाराज की जयंती पर जो आप लोग कार्यक्रम रख रहे हैं 26 तारीख को इंजीनियर्स भवन आईटीओ पर, उसकी क्या रूपरेखा है, क्या, क्या रोड मैप है?
इसमें देखिए हमारा विशेष जो एम्फेसिस रहेगा सेमिनार में, जो एक्सपर्ट लोग हैं, टेक्निकल कमेटी हमने बना रखी है, तीन टेक्निकल सेशन होंगे। इसमें एग्रीकल्चर सेक्टर जो नेगेटिव रिटर्न का प्रोफेशन हो गया है, उसकी क्या समस्या है, क्यों ऐसे हो गया है और क्या इसमें सुझाव हो सकता है, कितने सवाल हैं और पॉलिसी इंटरवेंशन कितना इसमें हो सकता है, जाकि कितनी गुंजाइश है ताकि किसान की जो और एलाइड सेक्टर में जो आमदनी उनकी बढ़े। अभी आमदनी नहीं बढ़ रही है, जो भी आमदनी हो रही है वो सब घाटे में जा रहा है, आमदनी नाम पे कुछ हो नहीं रहा है, उसको बिल्कुल घाटे में जाता है और आत्महत्या का इतना बड़ा नौबत आ गई है। तो हमने ये प्रोग्राम बनाया है कि एग्रीकल्चर सेक्टर को आखिर क्या चाहिए, क्योंकि एग्रीकल्चर सेक्टर में जो इतनी इम्पोर्टेंस है कि 60% जनसंख्या, लगभग 90 करोड़ लोग इसमें लगे हुए हैं और इतना इसकी इम्पोर्टेंस है कि इसका जो 90 करोड़ लोग अपने आप में बताता है कि जीविका का साधन उनका ये एग्रीकल्चर और एलाइड सेक्टर ही है, लेकिन उसकी इतनी बुरी हालत, बुरी हालत इतनी हो गई है कि उसमें दार साल दर साल इसका जो जीडीपी में कंट्रीब्यूशन है वो घटता ही जा रहा है। जो 40% सेवेंटीज में होता था, अब लगभग 17% के आसपास है। तो इस सेक्टर की बहुत बुरी हालत हो गई है। तो इसमें कैसे इसको इम्प्रूव किया जा सकता है उस पर हम लोग सेमिनार में डिस्कस करेंगे। टेक्निकल जो लोग आएंगे, साइंटिस्ट, एग्रीकल्चर साइंटिस्ट को भी हम बुला रहे हैं। तो हमारी रिक्वेस्ट यह है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आके इसमें लाभान्वित हों, सुझाव दें, सवाल करें, सबका उसमें जो विद इन द फ्रेमवर्क हम इसका हल ढूंढने का कोशिश करेंगे।
तो साहू जी महाराज की जयंती ही क्यों चुना आपने आप लोगों ने?
साहू जी महाराज का जयंती देखिए इसलिए चुना है कि एक हमारा सबकी जो समृद्ध भारत चैम्बर ऑफ कॉमर्स है, इसका ये, ये फाउंडेशन डे है, इसी दिन हमने इसको फाउंड किया था। और महाराज का जो कंट्रीब्यूशन है इकोनॉमिक सेक्टर में और रोज़गार के लिए, उनका शुरुआती दौर में उन्होंने ही शुरू किया था, तो उन्होंने हमने इसीलिए इसको इम्पोर्टेंट दिन के रूप में चुना गया है।
Samriddh Bharat chamber of commerce and industry जो SBCCI है आपका, तो इसकी क्या भूमिका है समाज के लिए, क्या रोड मैप है आप लोगों का और किस तरह का इकोनॉमिकल कंट्रीब्यूशन करने की योजना है?
देखिए, इसका अभी जैसे नौकरियों का तो ख़त्म हो गया है ड्यू टू प्राइवेटाइजेशन, तो जो लोग बेरोज़गार लोग हैं वो छोटा से छोटा भी अपना, अपना रोज़गार शुरू करें, even micro business, small scale business या मीडियम जो भी इतना पॉलिसीज़ है लेकिन उसका फ़ायदा नहीं उठा पा रहा है क्योंकि अवेयरनेस नहीं है। तो हम इस सेमिनार के थ्रू अवेयरनेस फैलाने का भी काम करते हैं और जितने भी बेरोज़गार लोग हैं वो अपना बिजनेस दे सकते हैं। हमारा इरादा ये है कि हम अब जॉब सीकर्स की बजाय जॉब गिवर्स बने, तो ये हमारा उद्देश्य है। और हम ज़्यादा से ज़्यादा जागृति फैलाएं और लोगों को जोड़ें और इंडस्ट्री में जो अब तक वंचित रहे हैं जो इंडस्ट्रियल सेक्टर के, वो वंचित समाज को भी बिजनेस में भागीदारी मिले, ये हमारा उद्देश्य है। बिजनेस में ज़्यादा से ज़्यादा लोग आएँ और रोज़गार दें, रोज़गार देने वाले लोग बने ताकि सब पूरे भारत में समृद्धि आए, ये हमारा ऑब्जेक्टिव है।
अगर आप भी दिल्ली एनसीआर में रहते हैं या बिजनेस में बिजनेस की बारीकियों को आपको समझना है तो 26 तारीख को ठीक आज से दो दिन बाद सुबह 9 बजे से ये कार्यक्रम है दिल्ली के दिल्ली में आईटीओ नज़दीक का मेट्रो स्टेशन आईटीओ है, वहाँ इंजीनियर्स भवन है, उसमें आप शामिल हो सकते हैं। Samriddh Bharat chamber of commerce and industry की तरफ से साहू जी महाराज की जयंती पर आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से बहुसंख्यक समाज कैसे मजबूत हो उसको लेकर ये कार्यक्रम का आयोजन है। तो आप लोग इसमें आ सकते हैं, शामिल हो सकते हैं और बिजनेस की बारीकियों को समझ सकते हैं और SBCCI से आर्थिक सहायता लेकर अपना बिजनेस भी शुरू कर सकते हैं। शुक्रिया सर हमसे बात करने के लिए और समय देने के लिए।
Thank you very much, thank you, शुक्रिया।
आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए और अगर आप दिल्ली एनसीआर में रहते हैं तो 26 तारीख को इस कार्यक्रम में जरूर शिरकत करें और बिजनेस की बारीकियों को भी समझें।